hello dosto, मेरा नाम है Tejeshwar और इस video में मैं बात करने वाला हूँ एम वन के इम्पोर्टेंट टॉपिक के ऊपर, लेकिन मैं इसमें बात करूँगा जो न्यू सिलेबस था एम वन का उसके ऊपर। इसके नेक्स्ट video में बात करूँगा ओल्ड सिलेबस के ऊपर, ठीक है। तो एम वन के इम्पोर्टेंट टॉपिक देख लेते हैं यूनिट वाइज। पहला है कैलकुलस। इसमें जो पिछले साल क्वेश्चन पूछे गए थे दो नंबर वाले, वो थे गामा फंक्शन से रिलेटेड और एक था डिफाइन definite integral वाला, और एट मार्क्स के थे रिडक्शन फार्मूला, और एक था गामा फंक्शन के ऊपर, और एक था एरिया बाउंडेड बाई कर्व। इस यूनिट में वैसे दो नंबर के बस दो ही क्वेश्चन पूछ सकते हैं, एक गामा फंक्शन से छोटा सा दिया रहेगा उसको सॉल्व करना रहेगा, और एक definite integral से ही पूछेगा। और बाकी आठ नंबर वाले क्वेश्चन तो गामा फंक्शन से उसे देना ही पड़ेगा। गामा फंक्शन थोड़ा बड़ा टॉपिक रहता है, इससे ये एम पी है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इससे एक क्वेश्चन तो देगा ही, और एक क्वेश्चन इससे रिडक्शन फार्मूला से दिया रहेगा। इसका भी जो आंसर निकालने का प्रोसीजर रहता है वो लंबा रहता है, इसलिए एट मार्क्स में ये आ सकता है। तीसरा ये रहेगा, लेकिन ये थोड़ा निकालने में डिफ़िकल्ट जाता है सबको, तो आप लोग अगर ये दो टॉपिक कर लेंगे तो आप लोग को ईजी रहेगा। अब हम लोग सेकेंड यूनिट की बात कर लेते हैं। सेकेंड यूनिट में वैसे दो नंबर से तो रोलेस थ्योरम को पूछेगा ही, और एट नंबर में तो मैकलॉरिन सीरीज़ और टेलर सीरीज़, मैकलॉरिन और टेलर सीरीज़ ये दोनों तो आएंगे ही आएंगे, ये ज़रूरी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ये आया भी था पिछले साल। मैकलॉरिन सीरीज़ का एक क्वेश्चन था और एक टेलर सीरीज़ का, और एक क्वेश्चन था मैक्सिमम मिनिमम। ये जो मैक्सिमा और मिनिमम था वो ट्वेल्थ में जब हम लोग पढ़े थे, स्क्वायर या रेक्टेंगल में सर्कल कितना मैक्सिमम एरिया कवर करेगा, इस टाइप के जो क्वेश्चन थे मैक्सिमम मिनिमम में वो पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आप लोग टेलर एंड मैकलॉरिन सीरीज़ तो करके ही जाइएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं थर्ड यूनिट की। थर्ड यूनिट का टॉपिक है सीक्वेंस एंड सीरीज़। इसमें अभी नया टॉपिक जो है वो है फोरियर सीरीज़। टेलर सीरीज़ भी इसमें दिया है, लेकिन अभी ये नहीं पूछेगा क्योंकि ये पिछले यूनिट में था, तो फोरियर सीरीज़ आएगा ही इस यूनिट से। फोरियर सीरीज़ एक हो गया टॉपिक, और एक टॉपिक है जो जिसका आंसर निकालने में बड़ा रहता है प्रोसेस, तो उसको आठ नंबर में दे सकता है, वो रहेगा कन्वर्जेंस, टेस्ट ऑफ कन्वर्जेंस। इसमें दोनों पूछता है, test of convergence and divergence. तो इसमें सिर्फ दो ही टॉपिक इंपॉर्टेंट है इस यूनिट में, जो रहेगा test of convergence and divergence और दूसरा रहेगा फोरियर सीरीज एक्सपांशन, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं फोर्थ यूनिट के इंपॉर्टेंट टॉपिक। इसमें जो ये कर्ल डाइवर्जेंस वाला है question, curl divergence and directional derivative, इनसे तो एक क्वेश्चन आएगा ही, और एक क्वेश्चन रहेगा कंटिन्यूटी के ऊपर, जो पार्शियल डेरिवेटिव है इसके ऊपर रह सकता है।
और दो नंबर वाले क्वेश्चन तो इसमें कुछ भी पूछ सकता है, या फिर कर्ल से पूछेगा, ग्रेडियंट से पूछेगा, या फिर डाइवर्जेंस से पूछेगा, या फिर लिमिट का जो डेफिनेशन रहता है वो वाला पूछ देगा। तो दो नंबर इसमें फिक्स नहीं है इस, इस यूनिट में। तो आप लोग जो एट मार्क्स के क्वेश्चन है उसमें आप लोग पार्शियल डेरिवेटिव तो कर ले ही लेना, कर ही लेना। और दूसरा रहेगा डाइवर्जेंस के ऊपर। डाइवर्जेंस रहता है तो दो टॉपिक तो आना बनता ही है, एक रहता है स्टोक्स थ्योरम और एक रहता है गॉस डाइवर्जेंस थ्योरम। तो ये दोनों टॉपिक आप लोग कर लीजिएगा, ठीक। अब हम बात कर लेते हैं फिफ्थ यूनिट मैट्रिसेस। इसमें तो दो नंबर वाले पूछ सकते हैं, एक पूछ सकता है आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर दो नंबर में, और हर साल पूछता ही है ये सी एस थ्योरम डिफाइन करूँ। और एट मार्क्स में पूछ सकता है कैली हैमिल्टन थ्योरम से जो ए इनवर्स निकालते हैं वो वाला, और कंसिस्टेंसी के ऊपर तो हर साल पूछेगा ही, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और आइगन वैल्यू आइगन वेक्टर ये तो आएगा ही क्योंकि मैट्रिसेस में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लेकिन कुछ क्वेश्चन जो हर साल आते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, क्या पता वो इस साल भी आ सकते हैं। तो ये है क्वेश्चन, ये कंसिस्टेंसी के ऊपर है, ये मैं देखा हूँ 2018 और 2019 में पूछा गया था। और एक क्वेश्चन है ये जो कैली हैमिल्टन थ्योरम से निकलेगा, वो ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा।
अगर ये video आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। और जिनका भी बैक पेपर है वो ओल्ड सिलेबस का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो बताऊंगा, उसे जरूर देखें। Thank you.